दोस्तों ये सही है कि बीर में अलकोल की मात्रा कम होती है और इसमें कैलोरी की मात्रा अधिक होती है आमतोर पर लोग एक बार में एक से अधिक बतल बीर पी लेते हैं जिससे कैलोरी की मात्रा अधिक हो जाती है बीर में अन्य स्वात पतार्थे की तूलना में अलग-अलग तरह की कैलोरी होती है जो आपका बेली भर्ट का बढ़ाने का काम करते है इस बात को जानले कि कमर के आसपास से भी बहुत खतरनाग होती है इसलिए एक ग्लस बीर ही आपके लिए काफी है आपको बता दे एक ग्लस बीर में लगवक 150 कैलोरी होती है और एलकॉल की मत्रा बढ़ने से कैलोरी भी ज्यादा बढ़े जाती है एक रिसाच में दबा किया जा शुका है कि पेट की चर्वी बढ़ने से पुरुस में पीता बनने की समता 10% कम हो जाती है कई सोद में ये सामने आ है कि दिल के लिए बीर पिना अच्छा है लेकिन अगर इसका सेवन लिमिट से अधिक हो जाते है तो ये उल्टा असर दिखाना सूरगा देती है अधिक बीर का सेवन हिदय की मास पीसियों को नुकसान पहुचाते है जिससे श्ट्रोक, उच्छ रक्तचाप, टाइप टू डाइविटीज और दिल की अनियमी धड़कन का खत्रा बढ़ जाते है नियमीच सराप पीने वाले की तिलना में सबता एक भारी सराप पीने वालों में जो खिम और भी अधिक है ये रक्तचाप के स्थर में अचनक उताव चड़ाव करान होता है दोसब पूरुस के लिए प्रति दिन दो ग्लास और महिलाव के लिए एक ग्लास मध्धम पेम माना जाते है इस सिमा से आगे जाने पर हानिकरक पभब पढ़ सकते है सराब की मत्रा में अधिक बियर पीने से आपको उच रक्तचाप और कीड़नी की बिमारियों के खत्रा हो सकता है दरसल बियर मुत्रवर्धक और आपके कीड़नी पर अतरीक दवाव डाल सकती है यह डियाइडरेशन के कार्णमी बन सकती है और सरीर को इमेलेंस कर सकती है बियर का नियमीद 7 आपके गुर्दे को नुकसन पहुचा सकता है जिससे कीड़नी स्टन या कीड़नी फेलियर का खत्रा बढ़ जाते है एक रिसर्च में सामने आया है कि नियमीद या अधिक मात्रे में बियर का 7 पूरुस के सेक्स हर्मन पर बुरा असर डालते है जिसके वज़े से पूरुस के पिता बनने की समता 50-30 तक कम हो जाती है बियर के नियमीद 7 से लिवर पर बहुत ज़्यादा फ्रवाव फड़ते है क्योंकि इसमें जो अलकोहल पायाते है वो लिवर का नुकसान पहुंचाते है और अगर ऐसा हुआ तो समझ लीजिए आपके पाचन सक्ती पूरी तरह से बिगड़ जाएगी दोसो रोज बियर 7 करने से सरीर में कुछ बिटमीन और मिनरलस की कमी हो सकती है ऐसे में जब इन पोस्वक तत्वा की पूरती नहीं होती तो इसका असर आपके स्वास पर पढ़ते है अलकाहुल को मेटबलाईज करने के लिए हमारे सरीर को कुछ बिटमीन जैसे अतिरित पोस्वक तत्वा की ज़रूरत होती है हम अपनी रोज की डायेट में न्यूट्रिस और आसानी से प्राप्त कर सकते है लेकिन जरूरत से ज्यादा पोस्वक पूरा करने के लिए सरीर को उन्हें एब्सर्व करने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है लगातार बीर पीने से दिमाग की सारी कोसिकाय नश्ठ हो जाती है जिससे कि वो किसी भी चीज़ पर अपनी दिमाग को केंद्रीत नहीं कर पाते और सोचने समझने की सकती भी कम हो जाती है तुस्तो सराब और रात के अच्छी नीन का आपस में अच्छा मेल जल नहीं है कुछ अधायने से ये बात सामने आई है कि बीर पीने से एक बैक्ती को जल्दी नीन्द आने में मंदद मिल सकती है लेकिन ऐसा लेंबे समय तक नहीं होता है सामको बीर पीने से दिन के समय आप एकक ग्रते के साथ काम नहीं कर पाते है साथ ही आपको ठकान भी मैसूस होती है ऐसे में सराब आपके नींद और मूड दोनों के लिए नुकसन दायक है कुछ लोग ज्यादा आप सराब के सेवन करने के कारण रात में ठीक से सो नहीं पाते सराब और रात के अच्छे नींद का आपस में अच्छा मेल जल नहीं है तो फ्रेंट्स ये था आज की जानकरी इसका मतलब यह है कि अगर आप ज्यादा बीर पियोगे तो आपको नुकसान ही नुकसान होगा अगर आप लिमिट में बीर पियेंगे तो आपको फाइदे मिलेगा लेकिन फ्रेंट्स मैं आपको एक बात बता दू हमारे चैनल किसी वी व्यक्ति को अलकॉल पीने के लिए या फिर नहीं पीने के लिए नहीं कह रहे है वीडियो पसंद आया तो वीडियो को प्लीज लाइक करे और सबके साथ स्यार करे और हमारे हेल्थ इन्वर्मेशन यूटूब चैनल को अभी सब्स्राइब करे मिलते हैं फ्रेंट्स नेक्ष वीडियो में तब तक के लिए हेल्दी रहे, खुस रहे